नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 1 अप्रैल 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दीजिए। आपने अपने एफर्ट से जो परिस्थिति अपने लिए अर्जित करी है, जिस मजबूती के साथ आप इतने सारे पड़ावों को चैलेंज आपने एक्सेप्ट किया है और इतने सारे जीवन के पड़ाव को आप फेस करते हुए आगे आए हैं, वो काबिल तारीफ़ है। आपकी परिस्थितियाँ प्रोफेशनली कहें, पर्सनली कहें, रिलेशनशिप वाइज कहें, सोशली कहें, अब आगे आने वाले दिनों में पॉजिटिव होने वाली हैं। जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक थे या कुछ प्रमोशन या अच्छी परिस्थिति अवेटेड थी, अब वो परिस्थिति आपके लिए शुभता शुभ संकेत लेकर आएगी। तो कुल मिलाकर आपका जो सोचने का तरीका है, जो विचारधाराएं आपने नई डेवलप करी हैं, जिस तरह से आप चल रहे हैं वो काबिल तारीफ़ है। इसी तरह से चलते चलिए, आपको ओवरऑल पॉजिटिविटी अपनी सब चीज़ों में देखने को मिलेगी। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं अगर बात करूं तो अपने मन को, मस्तिष्क को, विचारधाराओं को, कॉन्फिडेंस लेवल को, <clears throat> सबको बढ़ावा देने का जो श्रेय जाता है वो आपके जीवन से एसोसिएटेड कोई ऐसे व्यक्ति विशेष को जाता है जो हमेशा हर पल आपके लिए खड़ा रहा। ये आपकी माता हो सकती हैं, आपके परिवार का कोई निकटतम सदस्य हो सकता है, आपके लाइफ पार्टनर हो सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आज के दिन आपको ग्रेटफुल होना चाहिए उस व्यक्ति के प्रति जो जीवन के हर उतार चढ़ाव में आपके साथ खड़ा रहा हो। उसी व्यक्ति विशेष के द्वारा दी गई कोई बहुमूल्य राय, दिशा या निर्देश आज के लिए दिन आपके लिए परिस्थितियों को और ज़्यादा पॉजिटिव बना सकता है। साथ ही साथ जो लोग अपना निवास स्थान चेंज करने के लिए इच्छुक हैं, कंट्री से बाहर सेटल होना चाहते हैं, उनके लिए पॉजिटिविटी बनी हुई है। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए, जहां पर स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं तो आपकी दूर होती हुई नजर आएंगी, मन आपका शांत रहेगा। अगर आपको छोटी-मोटी एंग्जाइटी भी हो रही होगी प्रोफेशनली तो वो भी आपकी बैलेंसिंग एक्ट में आती हुई आपको नजर आएगी। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी साझा होता हुआ नजर आएगा, उसमें भी आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। जो लोग व्यापार विस्तार के बारे में सोच रहे थे उनके लिए भी अब पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए नई योजनाओं पे काम करना और आगे के फ्यूचर के बारे में प्लानिंग करना का माना जा सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं, आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी सब तरफ से लेकर आ सकता है। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, मन आपका खुश रहेगा, प्रसन्न रहेगा, शांत चित्त रहेगा। कुछ ना कुछ अपने लिए नया क्रिएटिव करने की आप सोच पाएंगे। सेल्फ डेवलपमेंट पे, लाइफस्टाइल चेंज करने के प्रति जो आपका रुझान है, इंटरेस्ट है, या अगर आप काफ़ी पिछले महीनों से प्लान कर रहे थे कि आपको कोई नई चीज़ अपने डेवलपमेंट के लिए करनी है और नहीं कर पा रहे थे, अब वो चीज़ स्ट्रीमलाइन होकर आगे बढ़ेगी।
साथ ही साथ अगर आपका निजी व्यवसाय है और आप उसको आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं तो उसमें आपको बहुमूल्य हेल्प किसी ऐसे व्यक्ति विशेष से मिल सकती है जो या तो आपका मित्र है, शुभचिंतक है या इसी ट्रेड का है। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए नई योजनाओं को सफल बनाने के लिए प्रॉपर प्लानिंग करके चलने का माना जा सकता है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन निवेशों से भरा हो सकता है। निवेश करने के प्रति आपकी पॉजिटिविटी या रिसेप्टिविटी का हो सकता है। आपके पास इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस आ सकते हैं जिसको आपको टैक्टफुली ब्रिलियंटली चूज करके बेस्ट ऑप्शन अपने लिए आपको अख्तियार करना है, बेस्ट रास्ता लेना है। परिवार की तरफ से आपको सपोर्ट बना रहेगा, मानसिक प्रसन्नता आपके लिए बनी रहेगी। कुल मिला के नई योजनाओं पे आगे बढ़ने का समय आ चुका है। परिवार के साथ मिलजुल कर रहेंगे, परिवार के प्रति पॉजिटिविटी रखेंगे तो आपके लिए परिस्थितियां और अच्छी होती हुई नजर आएंगी। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ at the end of the day शुभ संकेत या शुभ समाचार ला सकता है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ चिंता से भरा हो सकता है। ख़ास तौर पे प्रोफेशनली कोई छोटी मोटी दिक्कत या कोई छोटी मोटी बाधा या ब्लॉकेज आ सकता है। सूझबूझ का परिचय देते हुए, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए, नकारात्मक ऊर्जा को अपने आप से दूर रखते हुए आपको कोई एक ऐसा डिसीजन लेना है जो आपके और आपके परिवार के लिए सब तरफ से पॉजिटिव इंडिकेशन लेकर आए। अगर आप किसी प्रॉपर्टी विवाद में फंसे हुए हैं और काफ़ी समय से जद्दोजहद चल रही है जहां पर आप पॉजिटिविटी लाना चाहते हैं, तो अब आपके लिए शुभ संकेत इंडिकेटिव है। मन आपका शांत रहेगा और नेगोशिएट करने की जो आपकी स्किल्स हैं वो आज के दिन पॉजिटिव रहेंगी, यानी कि स्ट्रॉन्गेस्ट आपका आज के दिन एसेट रहेगा। तो किसी विवाद में अगर आप नेगोशिएट करके चलेंगे तो आपके लिए पॉजिटिविटी बनी रहेगी। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन विचारधाराओं को एम्ब्रेस करके आगे बढ़ने का है। नवीनतम परिस्थितियों में परिवार का साथ देते रहिए। कुछ विचारधाराएं परिवार के प्रति और परिवार की आपके प्रति बदलती हुई नजर आएंगी। कुल मिला के सब चीज़ों को असिमिलेट करके चलेंगे तो अपनी परिस्थितियों को <clears throat> महत्वपूर्ण तरीके से आगे बढ़ते हुए देखेंगे। जो लोग किसी इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं या कोई उनका एग्जामिनेशन पेंडिंग है तो उसमें भी अब आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन प्रोफेशनल विजिबिलिटी भी आपकी बढ़ती हुई नजर आएगी। कुल मिला के आज का दिन नई योजनाओं को कार्यान्वित कार्य में लाने के लिए आज का दिन बेस्ट माना जा सकता है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पारिवारिक स्थिरता पर काम करने का माना जा सकता है। आज के दिन आप चाहें तो कार्यक्षेत्र से थोड़ा सा ब्रेक ले सकते हैं, क्योंकि पिछले विगत कुछ दिनों से आप अपने परिवार के प्रति थोड़ी सी अटेंशन कम दे पा रहे थे। आपको भी अब रेजुविनेट होने की ज़रूरत है, तो अपने प्लान्स को थोड़ा सा ऑन होल्ड करिए, परिवार के साथ समय बिताइए, रेजुविनेट करिए अपने आप को और बेहतर चैलेंजेस के लिए अपने आप को प्रिपेयर करते हुए आगे बढ़िए। साथ ही साथ नौकरी चेंज करने के जो लोग इच्छुक हैं, परिस्थितियां जो चेंज करना चाहते हैं, परिवार के साथ जो चलना चाहते हैं, परिवार को लेकर चलना चाहते हैं, परिवार के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो आज आपके लिए कोई योजना, कोई इंफॉर्मेशन, कोई सूचना या संकेत या कोई एक इन्वेस्टमेंट प्लान के रूप में सामने ये सिचुएशन आ सकती है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा, परिवार आपके साथ रहेगा, किसी एक व्यक्ति विशेष का सपोर्ट आपको मिलता रहेगा, नई विचारधाराओं को एम्ब्रेस कर पाएंगे, नए प्लान्स पे काम कर पाएंगे। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव माना जा सकता है। साथ ही साथ संतान पक्ष की तरफ से आज से आज आज के दिन आपको कुछ नई शुभ सम, समाचार या शुभ संकेत देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग अपना निजी व्यवसाय स्टार्ट करने की सोच रहे थे या मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे काम करने की सोच रहे थे, तो आज का दिन शुभतम माना जा सकता है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके परिवार के लिए कुछ नई चीज़ को सृजन करने का है। क्रिएटिव एक्यूमन आपका और आपके परिवार का हायर साइड पे रहेगा। परिवार कोई मिलजुल कर एक साथ कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकता है। किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से दिशा निर्देश आपको आ सकते हैं। परिस्थितियों के इम्प्रूवमेंट को देखते हुए कुछ नया निर्णय ले सकते हैं। कोई विवाद चल रहा था तो वो भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के जो पिछले कुछ दो तीन सालों से नेगेटिविटी के आप माहौल में जूझ रहे थे, आज के दिन से आपको कुछ नई दिशा, कुछ राह या पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। मन को शांत रखिए। भाई बहन से अगर कुछ मन मुटाव चल रहा था तो आज के दिन उसमें भी क्लैरिटी होती हुई नजर आएगी। कंफ्यूजन्स क्लियर होंगे, कम्युनिकेशन बढ़ेगा। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी लेकर आ सकता है। मन को शांत रखिए, विचारधाराओं को प्रबल रखिए। अपने ऊपर आज के दिन आपको काम करने की ज़रूरत है। जितना आप अपने ऊपर काम करेंगे, जितनी आप अपने लिए पॉजिटिविटी अख्तियार करेंगे, उतनी आपकी परिस्थिति अच्छी होगी। लंबे समय से अगर कोई परिस्थिति, कोई प्रॉपर्टी, कोई लैंड मैटर विवादित रूप से आपको परेशान कर रहा था, जहां पर कोई डिस्प्यूट चल रहा था, भले ही वो लीगली ना बढ़ा हो, वो परिस्थिति आज के दिन आपको फर्स्ट हाफ के दौरान परेशान करके जा सकती है, लेकिन किसी व्यक्ति विशेष के राय की वजह से आप उस परिस्थिति से निकल सकते हैं। <clears throat> ये व्यक्ति विशेष आपके परिवार का वृद्धतम सदस्य, आपका गुरु या आपका मेंटोर भी हो सकता है।
बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आपकी परिस्थिति आज के दिन बिल्कुल ठीक रहेगी, इंटैक्ट रहेगी, मन आपका पॉजिटिव रहेगा, नई चीज़ों को एम्ब्रेस कर पाएंगे। माता पिता के प्रति आपको सजग रहना है, आप समर्पित रहें, अपनी ड्यूटी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूर्ण करते हुए कोई महत्वपूर्ण निर्णय पूरे परिवार के हित में आज के दिन आप ले सकते हैं। भाई बहनों के द्वारा आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा। कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियोज अगर आपके पार्टनर के साथ बन रहे थे तो कम्युनिकेशंस आपके और आगे बढ़ेंगे, क्लियर होंगे, क्रिस्टल क्लैरिटी आएगी। साथ ही साथ आज के दिन कंफ्यूजन्स भी पर्सनल रिलेशनशिप में दूर होंगे। सूझबूझ का आज के दिन आपको परिचय देने की ज़रूरत है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।